अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बना रहे हैं broccoli और aloo की puree। ये puree आपके बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जब आपके बच्चे साल के हो जाएं तो अपने बच्चों को ये puree ज़रूर दें। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन के बटन को हिट कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। Puree बनाने के लिए जो चीज़ें मैंने ली हैं, broccoli का एक फूल ले लिया है मैंने, aloo लिया है 1 अदद और 1/4 चम्मच से भी कम मैं लूँगी oregano। सबसे पहले मैंने aloo को छील लिया है, इसके मैं स्लाइस कर लूँगी, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। अब मैं broccoli का ऊपर का हिस्सा ले लूँगी, नीचे वाला हिस्सा नहीं लूँगी, इसे अलग कर दूँगी काट के। आधी broccoli ले लूँगी मैं, इसके भी छोटे-छोटे स्लाइसेस कर लूँगी। ये हमारे aloo और broccoli के स्लाइसेस हो गए हैं। अभी हम स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए पानी मैंने पहले ही रख दिया था, पानी में उबाल आ गया है। इसके ऊपर हम रख देंगे छाननी। आपके पास ऐसी कोई भी छाननी हो या स्टीमर हो तो उसे यूज़ कर लीजिएगा। इसके ऊपर डाल देंगे हम broccoli और aloo। तकरीबन 25 से 30 मिनट के लिए हम इसे स्टीम होने के लिए रख देंगे दम वाली आंच पर। ये ढकना मैंने ढक दिया है, मैं इसके नीचे दम वाली आंच कर दूंगी बिल्कुल। ये जी 30 मिनट के बाद हमारे aloo और broccoli स्टीम हो चुके हैं। ब्लेंडर के जग में मैंने निकाल लिया है इन्हें। इसमें मैं डालूंगी 1/4 tsp oregano का, 1/2 cup मैं पानी का डालूंगी इसमें। अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे 3 से 4 मिनट के लिए। बिल्कुल smooth आपने इसको ब्लेंड करना है। ये देखें जी हमारी puree ब्लेंड हो चुकी है। ये हमारी puree रेडी है। अपने बच्चों को खिलाएं और बच्चों को हेल्दी रखें। ये देखिए कितनी creamy smooth puree बनकर ये तैयार हुई है। बच्चे आराम से खा लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा।